इतिहास लिखा है इसमें, कुछ खास छिपा है इसमें। इतिहास लिखा है इसमें, कुछ खास छिपा है इसमें। मर्यादा है, कोई वादा है, विश्वास रखा है इसमें। सात फेरों से मिला ये तो उपहार है, मेरा श्रृंगार है, मेरा श्रृंगार है, मेरा श्रृंगार है, मेरा श्रृंगार है। Mangalsutra, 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 Mangalsutra.
पापा की जिद की वजह से मैंने दूसरी शादी भी कर ली, लेकिन बुआ जी, किसी ने ये नहीं सोचा कि दूसरी शादी के बाद मैं कितनी खुश थी।
मैं ये सब कुछ नहीं सुनना चाहता।
जो सच मेरे सामने आया है उसी सच्चाई के आधार पर मैंने ये रिपोर्ट बनाई है कि दंगों में आपके मौजूदा पति मानस का हाथ है।
मैं जानता हूं कि जो प्यार, जो सम्मान तुम्हें राकेश के घर में मिला वो शायद यहाँ नहीं मिला।
तुम्हारे कदम इस घर में पड़े और हम तबाही की ओर बढ़ गए, बर्बाद हो गए हम लोग। अब तुम ये घर छोड़कर जा रही हो ना, जा सकती हो तुम, जाओ।
जिसकी बेइंतहा इज्जत की मैंने इतना प्यार किया, उसी इंसान ने मुझे चोट पहुंचाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। ऐसे ऐसे बर्ताव किए जैसे जैसे कोई अपने दुश्मन के साथ नहीं करता।
हिम्मत से काम लो बेटा।
कैसे हिम्मत से काम लूं बुआ जी, टूट चुकी हूं अंदर से। अब तो ऐसा लगता है कि इससे ज्यादा बदनसीबी और कुछ हो ही नहीं सकती जिंदगी में। अगर ऐसी जिंदगी है तो मुझे नहीं चाहिए जिंदगी, इससे ज्यादा मौत अच्छी है।
कैसी बातें कर रही हो बेटा? अरे जिंदगी में उतार चढ़ाव तो लगे ही रहते हैं बेटा। जिंदगी एक संघर्ष है। परिस्थितियां जब अच्छी नहीं होती है ना, तो अपने भी पराये हो जाते हैं, दोस्त भी दुश्मन बन जाते हैं। लेकिन इसमें उनका कोई कसूर नहीं है बेटा। तुम देखना, सब कुछ ठीक हो जाएगा, हालात बदलेंगे एक दिन बेटा।
नहीं बुआ जी, नहीं। हाँ, सब कुछ ठीक हो जाएगा, हालात भी बदल जाएंगे, लेकिन मेरे ही पति ने मुझ पे जो बदनामी का दाग लगा दिया है, मैं नहीं भूल सकती, जिंदगी भर नहीं भूल सकती। जब मानस का घर छोड़ा तो मेरे दिमाग में ये ख्याल आया कि मानस ने ऐसा सोचा कैसे, उनके दिमाग में ये ख्याल भी कैसे आया कि मैं ऐसा कुछ कर सकती हूँ। मुझे लगा कि जरूर इसके पीछे किसी की साजिश हो सकती है और सबसे पहला नाम मेरे दिमाग में राकेश का आया और इसीलिए घर छोड़ने के बाद सीधे मैं एसडीएम साहब के घर पे पहुंची।
आप यहां कैसे?
जी कहाँ है? मुझे उससे मिलना है।
क्या बात है? आपके चेहरे के हाव भाव को देखकर यह लगता है कि मामला कुछ संगीन है।
जी है, मुझे बदनाम करने की कोशिश की जा रही है और यही बात मैं राकेश से मिलकर पूछना चाहती हूँ। मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं वो इस साजिश में शामिल है।
क्या बकवास कर रही हैं आप? मैं तो पुरानी बातों को यह सोचकर भूल गया था कि जस्टिस आदित्य प्रताप सिंह ने अपने पापों का प्रायश्चित कर लिया। मेरे बेटे का केस लड़कर, उसे कानून से बचाकर और उसे मुझ तक पहुंचाकर। लेकिन लगता है कि मेरे बेटे की आजादी आपको रास नहीं आ रही है।
देखिए, आप राकेश को लेकर बहुत बड़ी गलतफहमी में हैं, लेकिन फिलहाल मुझे इस बारे में कोई बातचीत नहीं करनी है। सबसे पहले मैं राकेश से मिलना चाहती हूँ, जानना चाहती हूँ कि मेरे खिलाफ साजिश कौन रच रहा है।
ये किस साजिश की बात कर रही हैं आप?
उसी साजिश की बात कर रही हूँ जिसकी वजह से मेरे गृहस्थ जीवन को तोड़ने की कोशिश की जा रही। देखिए, मैं राकेश से मिलना चाहती हूँ, उससे बातचीत करना चाहती हूँ, उससे जानना चाहती हूँ कि वो मुलाकात जो मेरे और उसके बीच में हुई थी उसका वीडियो कैसे बन गया। हो ना हो, किसी भी तरह से वो इस मामले में शामिल जरूर है।
मेरे बेटे पर इल्जाम मत लगाइए। अब तक वो अपने पुराने गमों को भूल नहीं पाया और आप फिर उसका चैन सुकून छीनने आ गई। आखिर आप चाहती क्या है?
मैं बस इतना ही चाहती हूँ कि एक बार, सिर्फ एक बार आप मुझे राकेश से मिलने दीजिए। मैं रिक्वेस्ट करती हूँ, प्लीज।
सिर्फ एक बार आप मुझे राकेश से मिलने दीजिए, मैं रिक्वेस्ट करती हूँ, प्लीज।
सॉरी, मैं राकेश से बात करने की इजाजत आपको कभी नहीं दूंगा और ना ही ये चाहूंगा कि आपकी परछाई कभी उस पर पड़े। एक बार आपकी वजह से मैं अपना बेटा खो चुका हूं और दोबारा अपने बेटे को किसी भी कीमत पर खोना नहीं चाहता। ना ही अब आप कलेक्टर बनकर मुझे इन बातों के लिए मजबूर कर सकती हैं और ना ही आपके इन नकली आंसुओं का असर मुझ पर होगा। मेहरबानी करके आप यहां से चली जाइए। जब भी आपके अशुभ कदम इस घर में पड़े हैं, यहां मुसीबतों के पहाड़ टूटे हैं। मैं नहीं चाहता कि आपके ये अशुभ कदम दोबारा इस घर की दहलीज तक पड़े। अब आप यहां से चली जाइए।
मैं समझ सकती हूँ बेटा, जब अपनों की सबसे ज्यादा जरूरत थी तुम्हें, तब किसी ने भी तुम्हारा साथ नहीं दिया। तुम्हारे जख्मों पे मरहम लगाने के बदले सभी ने तुम्हारे जख्मों पर नमक छिड़का।
लेकिन इसमें मेरा क्या कसूर था? कहाँ गलत थी मैं? मैंने तो सबके बारे में अच्छा सोचा, यहाँ तक कि राकेश के बारे में भी पहले मैंने ही सोचा था। उसको बेगुनाह साबित करने के लिए मैंने दिन रात एक कर दिए। उसकी वजह से मेरा घर टूटा, मेरा पति मुझ पर शक करने लगा और उसके बदले में मुझे क्या मिला? सिर्फ और सिर्फ नफरत, सबकी आंखों में नफरत।
ऐसी बात मत करो बेटा। बेटा देख लेना, सही वक्त आएगा ना, सब कुछ ठीक हो जाएगा।
शायद आप ठीक कहती है बुआ जी, मेरा वक्त ही खराब चल रहा है। अब देखिए ना, एसडीएम साहब के घर से बाहर निकली और मैंने जो देखा वो देखकर मैं हैरान हो गई कि मानस मेरा पीछा करते हुए वहां तक पहुंच गए थे।
तुम यहाँ?
हाँ, अपने शक को यकीन में बदलने आया हूं मैं। अब क्या कहोगी तुम? राकेश के साथ तुम्हारा कोई रिश्ता नहीं है, कोई संबंध नहीं है।
क्या कहूँ तुम्हें?
मुझे देखकर हैरान हो गई ना तुम। जहां तक कि मैं जानता हूं, जिस घर से तुम बाहर निकली हो राकेश का घर है। कह दिया उससे कि तुम्हारा और मेरा रिश्ता टूट चुका है। मुझे मालूम था रितिका, मालूम था मुझे। घर छोड़ने का जो तुमने फैसला किया है उसकी जानकारी सबसे पहले तुम राकेश को दोगी। सबसे पहले तुम यहीं आओगी राकेश के पास। और देखो मेरी सोच कितनी सही निकली।
गलत है तुम्हारी सोच, एकदम गलत है।
ये गलत सोच नहीं है रितिका, ये हकीकत है। और तुम्हें क्या लगता है अब भी तुम्हारे पास कहने के लिए कुछ बाकी है? मैं ये सब देखने के बाद, जानने के बाद मैं अब भी कुछ सुनना चाहूंगा? नहीं रितिका, नहीं। अब ना कुछ सुनना है मुझे और ना कुछ कहना है तुमसे। अगर मैं चाहता ना रितिका तो तुम्हें यहां देखकर चुपचाप वापस लौट जाता, लेकिन मैं नहीं गया। मैं यहीं तुम्हारा इंतजार करता रहा ताकि तुम्हें तुम्हारा असली चेहरा दिखा सकूं, तुम्हें इस बात का एहसास दिला सकूं कि तुम क्या हो, तुम्हारी नजरों में रिश्तों की अहमियत क्या है। पतिव्रता होने का नाटक करती रही हो तुम। अरे तुम जैसी औरतों के गले में Mangalsutra भी हर पल शर्मिंदा होता है। इस Mangalsutra की मर्यादा के साथ बनकर नहीं रह सकती हो तो उतार के फेंक दो यह Mangalsutra. सुना तुमने? उतार के फेंक दो यह Mangalsutra, ये Mangalsutra. तुम इसके लायक नहीं हो, तुम इसके लायक नहीं हो।
आप ही बताइए बुआ जी, जिसके दिल में शक का जहर इस कदर भर चुका हो, उसके दिल से शक मिटाना इतना आसान है क्या? नहीं बुआ जी, बिल्कुल नहीं। और वैसे भी जिस दिन मैंने मानस का घर छोड़ा ना, उस दिन से मेरे लिए सारे रिश्ते बेखाने से हो गए थे, सारी उम्मीदें टूट चुकी थी, सारे रिश्ते पराये हो चुके थे। मुझे किसी भी रिश्ते पर विश्वास नहीं था।
हाँ, लेकिन एक उम्मीद थी जो अभी भी नहीं टूटी थी, कायम थी। वो उम्मीद है माँ बाप की उम्मीद। दुनिया में इंसान सोचता है कि अगर आपके पास दुनिया है नहीं है कोई फर्क नहीं पड़ता, कोई आपको समझता है नहीं समझता उससे भी कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन आपके पास आपके माँ बाप तो हैं जो आपको समझते हैं, आपके जज्बात को समझते हैं। मैंने सोचा था मेरे माँ बाप मेरे साथ हैं, वो समझेंगे मेरे जज्बात को, मेरी परेशानी को। बुआ जी, मैं आपसे एक सवाल पूछती हूँ। जो औरत अपने ससुराल से निकाली गई हो, अगर वो अपने मायके में नहीं आएगी तो वो कहाँ जाएगी? दुनिया में वो कहाँ जाएगी? बताइए बुआ जी। यही सोचकर मैंने इस घर में कदम रखा था कि माँ बाप है, एटलीस्ट पापा है, वो समझेंगे मुझे, वो सहारा देंगे, कहेंगे कि बेटा फिक्र मत करो, अगर दुनिया में कोई तुम्हें समझता नहीं तो कोई बात नहीं, मैं हूं तुम्हारे साथ, हार मत मानना। यही सब सोचकर मैंने इस घर में कदम रखा था, लेकिन हुआ क्या, बिल्कुल उल्टा। पापा मेरे साथ बेकानून सा बर्ताव करते हैं। उनको लगता है कि ये जो सब कुछ हुआ वो मेरी वजह से हुआ, मुझे जिम्मेवार ठहराते हैं, मुझ पे इल्जाम लगाते हैं, अपनी बेटी पे, जिनको उनको समझना चाहिए उन्हीं पे इल्जाम लगाते हैं। बुआ जी, मैं मानती हूँ शायद मुझसे भी बहुत सारी गलतियां हुई हैं, लेकिन ये बात तो आप भी मानते हैं ना, एक पल के लिए अगर मुझे थोड़ा सा भी अंदाजा होता कि मैं अपनी माँ की मौत का कारण बनूंगी, मैं कभी नहीं आती इस घर में, मैं कदम तक नहीं रखती इस घर में। मैं सच कहती हूँ, बहुत प्यार करती थी मैं अपने माँ से, आज भी करती हूँ, बहुत प्यार करती हूँ अपनी माँ से।
उसकी मौत का कारण मैं बनूंगी? कभी नहीं, कभी नहीं। आप सोच भी नहीं सकती बुआ जी, इतना बड़ा बोझ है मेरे दिल पर, पता नहीं कैसे उतारूंगी ये बोझ, मेरे दिल से किस तरह से उतरेगा। हर पल हर पल यही सोचती हूँ कि क्या करूं, क्या करूं कि मैं ये सब कुछ भूल जाऊं, क्या करूं कि किस तरह से माफी मांगूं मैं।
नहीं रितिका, भाभी की मौत की जिम्मेदार तुम नहीं हो, वो लोग हैं जिन्होंने तुम पे उंगली उठाई। काश भैया ने तुम्हारे साथ ऐसा सुलूक नहीं किया होता तो आज भाभी हमारे साथ होती।
पता नहीं बुआ जी क्या सही और क्या गलत है। मैं जिंदा तो हूं लेकिन जिंदगी नहीं है। हमेशा हर पल यही बात मुझे खाए जा रही है कि मैं कैसे समझाऊं सबको कि मैं गलत नहीं हूं, मैंने कुछ नहीं किया है, मैं कैसे समझाऊं सबको। मैं बस यही सोचती रहती हूँ कि काश एक मौका मिल जाए, काश काश कोई समझ ले मेरी बात को कि मैंने कोई गलती नहीं की है।
तुम्हें कुछ भी करने की कोई जरूरत नहीं, तुम्हें कुछ भी करने की कोई जरूरत नहीं। बेटा, सच्चाई को कभी भी दबाया नहीं जा सकता। सच्चाई एक दिन खुद ब खुद सबके सामने आ जाती है। भैया इस बात को मान चुके हैं, देख लेना मानस और उसके पिता भी एक दिन इस बात को मानेंगे, जरूर मानेंगे।
अच्छा हुआ जो यही मिल गए। कुछ बातें जो अधूरी रह गई थी वो आप तक पहुंचाना चाहता था।
मुझे तो लगता है जज साहब कि हर बात अपने आप में मुकम्मल है, कुछ भी अधूरा नहीं रह गया है। रिश्ता हुआ वो भी मुकम्मल तौर पर निभाया गया।
खुद को तसल्ली दे रहे हैं या मुझे? शायद आप जैसे लोगों की जुबान इसे ही रिश्तों को मुकम्मल तौर पर निभाना कहते हैं।
मैं आपकी नहीं अपनी बात कर रहा हूं जज साहब। मैंने इस रिश्ते को निभाने की मुकम्मल कोशिश की, लेकिन एक सच्चाई आप भूल गए कि ताली एक हाथ से नहीं बजती।
शायद इसलिए रितिका की हर कोशिश नाकाम रही कि अपने सारे फर्ज निभाने के बावजूद आप लोगों ने उसके साथ इंसाफ नहीं किया।
मैंने तो उसे बहू बनाकर सम्मान देने की कोशिश की, लेकिन यह सम्मान ना आपको रास आए और ना आपकी बेटी को।
किस सम्मान की बात कर रहे हैं आप लोग? झूठे इल्जाम लगाकर मेरी बेटी को अपने घर से बेदखल कर दिया, उंगली उठाई उसके चरित्र पर, और एक औरत के स्वाभिमान पर इससे बड़ी चोट हो ही नहीं सकती। और अब जब सच्चाई सामने आई है क्या आपके लगाए हुए हर इल्जाम झूठे हैं, तब क्या किया आप लोगों ने? कुछ भी नहीं, बस हाथ पे हाथ धरकर बैठे रहे। कितने बेशरम हैं आप लोग। अरे एक बार तो अपनी गलती के लिए शर्मिंदगी जाहिर की होती।
वो सच्चाई अपनी ताकत खो चुकी है जज साहब, कोई मतलब नहीं रह गया उस सच्चाई का, क्योंकि आपने खुद अपने हाथों से अपनी बेटी की जिंदगी में आग लगाई है। वो तमाम रास्ते बंद किए हैं आपने जो रितिका से होकर मानस तक आते थे।
बकवास बकवास कर रहे हैं आप। इस बात का दोषी मुझे ठहराकर खुद को अपने ज़मीर की नजरों में बेगुनाह नहीं ठहरा सकते।
अगर वो सारी सच्चाई सामने आने के बावजूद आपकी बेटी आपके घर में बैठी है तो आपकी वजह से, आपके अहंकार की वजह से। अरे जज साहब, पति पत्नी के बीच में बिगड़े हुए रिश्ते सुधर जाते हैं, बन जाते हैं, लेकिन आपने मुझे जो कहा था याद है आपको? आपके वो शब्द आज भी मेरे दिल में शूल की तरह चुभ रहे हैं। आपके उन्हीं शब्दों ने आपकी बेटी को एक भंवर में लाकर खड़ा कर दिया है। आज आपको इस बात का एहसास नहीं है, लेकिन एक दिन जरूर एहसास होगा कि आपकी बेटी को इस हालत में पहुंचाने के जिम्मेदार आप हैं, सिर्फ आप।
और आपका वो अहंकार।
अब आप मुझे इस बात का जिम्मेदार ठहरा रहे हैं। शाबाश। एक बात अच्छी तरह से समझ लीजिएगा, मैं आपको और आपके बेटे मानस को इस बात का एहसास जरूर दिलाऊंगा कि एक औरत के चरित्र पर लांछन लगाने का मतलब क्या होता है। एक दिन आएगा जब आप मेरे घर आएंगे रितिका को अपने घर ले जाने के लिए। आएगा एक दिन।
भूल जाइए जज साहब, भूल जाइए। मेरे जीते जी रितिका मेरे घर में कदम नहीं रख सकेगी, कभी नहीं।
कच्चे धागे से बंधा इसमें संसार है, पिया का प्यार है ये जीने का सार है, पिया का प्यार है ये जीने का सार है। Mangalsutra, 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 Mangalsutra.